एक नए राश्ट का उदै हुआ भारत के प्रिथम प्रधान मंत्री ने ग्यान विज्ञान और खोज के लिए आधनिक भारत के धर्मिस्थल के रूप में शोद संस्थानों की स्थापना की इसी क्रम में केंद्रिय औशदी अनुसंधान संस्थान की स्थापना देश में सात्मी राश्ट्रिय प्रयोक्षाला के रूप में हुई लखनव चतर मंजिल अवत के नवाबों का मेहल एक एतिहासिक शाही स्मारक औशदी अनुसंधान का संस्थान बना और एक नए लोकतांत्रिक देश का गौरव बढ़ा केंद्रिय औशदी अनुसंधान संस्थान की स्थापना साथ वर्ष पहले वैज्ञानिक और ओध्योगिक अनुसंधान परिशत के तहत की गई थी 60 years is a very long period in an individual's life but for an institute like CDRI is not a very long period CDRI will see many many more such 60 years in its life redefining our commitments to the society and to the nation अन लोगों को श्रद्धान जली देते हुए जो आज हमारे बीच नहीं है हम भारत में और शदियों की खोज और विकास में CDRI के योगदान पर नजर डालते हैं family planning was identified as an area of special importance in the post independent period CDRI therefore decided to work on anti-estrogens after doing the phase one to phase four clinical trials sent command emerged as the drug of choice sent command is only once a week pill and that also can be ordered by taking it only post cortically because these are post cortical contraceptives गर्ब निरोधक गोली सेंट क्रोमयान के अलावा इस संस्थान ने अंचाहे गर्ब को रोकने के लिए एक योनिक पीम का विकास भी किया जिसका सक्रिय घटक रीठा से लिया गया है संस्थान ने पुरुशों एवा मिस्त्रियों में बांजबन के विशे पर भी विशे शगिता हांसिल कर ली है प्रजनन स्वास्थ में सफलता के साथ साथ CDRI ने महलाओं के स्वास्थ को लेकर आगे भी खोजबीन जारी रखी है वरिद्य महलाओं में औस्टियो पोरियोसिस या हट्डियों के कमजोर हो जाने की समस्या की रोक्थाम के लिए तैयार एक औशधी का चिकिस सी ये परीक्षन चल रहा है CDRI ने केंद्रिये तंद्रिका तंद्र के रोगों पर विशे शगिता विकिसित कर ली है साथी संस्थान द्वारा विकिसित अवसाद प्रतिरोधक, थायराइट प्रतिरोधक, नियूरोलाप्टिक, एनेस्थेटिक्स और नियूरोमस्किलर ब्लॉकर्स ने विशेश ख्याती प्राप्त की है इस प्रक्रिया में बढ़ती उम्र के रोगों जैसे पारकिंसन्स और अल्जाइमर के अलावा संस्थान ने विभिन इसनायोविक विकारों जैसे चिंता और अवसाद के लिए नई दवाओं के परीक्षण हेतू पशूओं को मॉडल के रूप में विक्सित किया है अब यहां यादाश्त से जुड़े रोगों की दवा के परीक्षण के लिए मॉडल मॉजूद है हर वर्ष लाखों लोग मलेरिया से प्रभावित होते हैं और एक बड़ी संख्या में मृत्यू भी होती है आर्टी मेसिन पौधे से बनाई जा सकने वाली औशधी की पहचान के बाद वैग्यानिक दवा और उसके प्रतिरूपों के संशलेशन के लिए यहां तरीके तै करते हैं सिंथेटिक रसायन विकास में संस्थान की विशेशगिता आज विश्व इस्तरी हो गई है बाजार में उपलब्द दवाओं के अतरिक्त संस्थान ने मलेरिया के लिए दो और दवाओं का विकास किया है इन नई दवाओं का अब चिकिस्सीय परीक्षन चल रहा है मलेरिया के प्रति सवेदन शीलता के बारे में CDRI ने भारतिय जनसंख्या की आनुवांशिक विविदता का नक्षा बना लिया है जिसमें मलेरिया से प्रभावित क्षेत्रों को साफ देखा जा सकता है इससे वैग्यानिकों को इस रोक के बारे में एक नई अंतरद्रश्टी मिली है एक विशेश औशधी के दवारा अपने लक्ष को साधने के उद्देश से वैग्यानिक अब मलेरिया परजीवी के एक सेल औरगेनेल की परक कर रहे हैं भारत में फाइलेरिया का रोग भी एक जटिल समस्या है हालांकि यह रोग भी मच्छरों द्वरा ही फैलता है वैग्यानिकों के लिए फाइलेरिया की चनोतियां बिलकुल भिन हैं संस्थान ने ऐसे पशू मॉडल का विकास किया है जो मनुश्यों के अंदर इस परजीवी की विकास क्रिया को लक्षित करता है और साथ ही साथ इस परजीवी के शरीर विज्ञान और आनुवांशिकी को समझने की प्रडाली भी तयार करता है फाइलेरिया और कालाजार के परजीवियों से होने वाले संक्रमण से बशने के लिए टीकों के विकास हेतु संस्थान ने प्रतिरक्षा, विज्ञानी, प्रतिक्रियाओं के अध्यन को उच्च प्रात्मिकता दी है लीश मैनियासिस इस परजीवि के प्रजनन और इसकी गतिशीलता को रोकने के लिए संस्थान एक्टिन अड़ों पर अपना लक्ष साध रहा है इसका प्रजलन देश के कुछ हिस्सों में ही है, फिर भी भारत इस रोक की दवाओं के अनुसंधान में एक मार्ग दर्शक के रूप में उभर रहा है बैक्टिरिया पर जीवियों से कम जटिल होते हैं, फिर भी वे तेजी से फैलते हैं और एंटिबाइटिक दवाओं के प्रति प्रतिरोधक शमता विक्सित कर लेते हैं रोगाणूं और रोग प्रक्रियाओं पर अनुसंधान बहतर दवाओं के डिजाइन की ओर बढ़ते कदम हैं उदाहरण के रूप में जो रोगाणू क्षय रोग का कारण है वह उस विशेश प्रतिरक्षा सेल को संक्रमित कर देता है जिसका काम जीवाणूं को निगल कर नश्ट करना होता है वास्तव में ये रोगाणू सेल के अंदर ही न सिर्फ अपने को विभाजित कर लेते हैं बलकि ये प्रजनन भी करते हैं रोगाणूं को समर्थ करने वाले जीन और प्रोटीन की समझ से ही ऐसी मदद मिल सकती है जिससे विशेश दवाविक्सित हो और जो इस रोग की प्रक्रिया को रोग दे जहां एक और भारत विश्व के आर्थिक परिद्रिश में उभर कर आ रहा है वहीं यहां आधुनिक जीवन शैली से जोड़ी बीमारियां भी पढ़ रही हैं हाला कि पिछले साथ वर्षों में भारतियों की ओसत आयो दुगनी हो गई है लेकिन यहां नई नई बीमारियों से तरस्थ होने वाली जनसंख्या में लगातार हुरती हो रही है दिल के दौरों के प्रती समविदन शील भारतिय जन्मानस के लिए रक्त संचार प्रणाली उच्छ रक्त चाप कोलेस्ट्रॉल तथा एथिरोस्क्लेरोसिस और थ्रॉम्वोसिस जैसे रोगों से बचाओ के लिए किये जा रहे कारे काफी फाइदे मंद हो सकते हैं भारत विश्व में मदुमेह रोग के केंद्र बिंदु के रूप में उभर रहा है जहां टाइप एक मदुमेह का नियंतरण इंसुलिन लेने और जीवन शैली में परिवर्तन करने से हो सकता है वहीं टाइप दो मदुमेह कई कारणों वश एक चुनोती बन गया है संस्थान ने दवा के डिजाइन की मदद के लिए ऐसी प्रक्रियाओं की पहचान कर ली है जिससे विभिन मेटाबॉलिक रोगों का उपचार हो सके महलाओं में स्तन कैंसर और पुरुशों में प्रोस्टेट कैंसर के इलाज के लिए महत्वपूर्ण सुराग मिल रहे हैं संस्थान कैंसर अनुसंधान में खास ध्यान दे रहा है ताकि उन प्रक्रियाओं और संकेतों का पता लग सके जो की कोशिकाओं का अनिया में प्रसार करती हैं ऐसे बायो मारकर की खोच जारी है जिससे कैंसर का पता प्रारंब में ही लग सके। संस्थान के पास अब कैंसर की कोशिका लाइनों का एक विशाल भंडार है। CDRI बड़े स्तर पर उन दवाओं की शोत का कारे करता है जो कई बीमारियों से उबरने या उन्हें रोकने में सहेता करती हैं। फिभिन वैग्यानिक परिस्तितियों में भारत के प्राकरतिक समुद्री और वनस्पदी संसाधनों के सुरक्षित और चिकिस्तिये प्रभाव का मूल्यांकन किया जा रहा है। इस कारे को संभव बनाने के लिए पिछले वर्षों से कई तरह के अत्यादुने उपकरणों और सुविधाओं का निर्मान किया गया है जिन से बड़ी तादाद में योगीकों का मूल्यांकन कम समय में किया जा सके। प्रोटीन, क्रिस्टेलो, ग्राफी और परमानु चुम्बकी अनुनात का चितरन जैसी सुविधाएं दवाओं के डिजाइन के आधार को बनाने में मदद करती हैं ताकि संस्धान दवा के तरक संगत डिजाइन की तरफ प्रवरत हो सके। प्रोटीन और औशधी अड़ों की संरशना को देख सकने की क्षमता औशधी अनुसंधान में एक क्रांती ले आई है। केंद्रिय औशधी अनुसंधान संस्थान में विक्सित की जा रही प्रत्याशी दवाओं की प्रभावक शमता, विशाक्तिता और सेहन शील्द का निर्धारन करने के लिए जैवरासाइनिक, उतक अध्यन और जन्तु अध्यन जैसी अवस्थाओं से गुजरना पड़ता ह संस्थान में अनुसंधान के उद्देशे से प्रयोग किये जा रहे पशुओं की उनके निवासिस्थल में नीतिगत तरीकों से देखभाल की जाती है फ्लैट फर्म मॉडल ने औशदी की विशाक्तिता के परिक्षण की गती को तेजी प्रदान की है इसका सामाने सा तंत्रिका तंत्र होता है जिसके कई होमोलोगस जीन मनुश्यों के तरह ही होते हैं सुरक्षा और प्रभाव की द्रश्टी से एक बार दवा की पहचान हो जाए उसके बाद संशलेशन के तरीकों को विक्सित किया जाता है और फिर दवा के निर्माण का येने होता है देश में स्वास्त की देखभाल के खर्च को कम रखने के लिए संस्थान में दवा के निर्माण में सुधार की प्रक्रिया में भी साहता की है विभिन परिस्थितियों में दवाओं की स्थिटा बनाए रखने के लिए और उनकी शेल्फ लाइफ के आकलन के लिए संस्थान में दवा के फॉर्मूलों के परीक्षण की सुविधाएं भी मौजूद हैं उदाहरण के लिए यहां ब्राजील के मौसम की स्थिती के अनुसार टिकाउपन का परीक्षण किया जा रहा है पिछले साथ वर्षों में संस्थान औशधी अनुसंधान के क्षेत्र में ज्यान, कौशल और तकनीक के एक भंडार के रूप में फिक्सित हो चुका है संस्थान द्वारा तयार जनशक्ती ने दवा उद्योग की व्रधी में विसफोटक योगदान दिया है भारतिये जनशक्ती ओशधी अनुसंधान और जैव प्रद्योगी के क्षेत्र में विश्व का नित्रित्व करने के लिए अग्रसर है भारत ने सीमित संसाधनों के बावजूद दवाओं की खोज और विकास में अपनी प्रतिभा और कौशल को साबित कर दिया है रहे ने रसायन, ने दवाए ने यंत्र नवसादन हो सुल्झे हरन, सुल्झी उल्जन, प्रकाश राणन हो When the whole country was working for the development of generic drugs in which CDRI also played a very important role along with other CSI laboratories but CDRI kept its flag high for the new drug discovery as well The future of drug discovery which are study क dele .... we are in a transitory phase, go to the new campus, starting a new life and with this new campus we will take up new challenges and make CDRI one of the best institutions in the country in the area of life sciences in the health care area and also at least one of the best leading institutions in the world CDRI, as being a part of the enterprise CSIR, is ready to put affordable health in taking up in the area of nanotechnology for delivery and biotechnology for development. पुर्ण कारी और असरदार हो रोग विकार जो दूर करें।